शुक्रवार देर रात गणेश पेठ पुलिस थाना अंतर्गत भालदारपुरा क्षेत्र से चोरी की घटना सामने आ रही है, जहां एक मकान की छत के खुले दरवाजे का फायदा उठाकर आरोपी मकान में दाखिल हुआ और नगद व सोने के जेवरात सहित 8 लाख रुपए के माल पर हाथ साफ कर फरार हो गया।
जानकारी के मुताबिक फरियादी शेख सरफराज शेख रफीक, जो कि सरकारी बैंक के सहायक प्रबंधक के पद पर कार्यरत है, वे शुक्रवार रात अपने भालदारपुरा स्थित होटल आमिर दरबार के पास अपने घर में रात करीब डेढ़ से दो बजे के बीच सो रहे थे। उसी बीच वे अपने घर की छत का दरवाजा बंद करना भूल गए, जिसका फायदा उठाकर एक अज्ञात व्यक्ति छत के रास्ते उनके घर में दाखिल हुआ। वहीं घर के हॉल का दरवाजा भी खुला ही था, जिसके चलते अज्ञात आरोपी फरियादी के हॉल में घुसा। वहीं हॉल के रास्ते किचन में पहुंचा, जहां फ्रिज पर रखी हुई अलमारी की चाबी लेकर आरोपी ने कमरे के पीछे की गैलरी में रखे अलमारी में से 50 से साठ हजार नगद रकम एवं सोने के आभूषण सहित तकरीबन 8 लाख के मुद्दे माल पर हाथ साफ कर लिया। इसी दौरान जैसे ही फरियादी को कमरे में किसी के होने की आहट लगी तो फरियादी ने बाहर आने की कोशिश की, पर आरोपी ने फरियादी के कमरे का दरवाजा बाहर से बंद कर दिया था और माल लेकर मौके से फरार हो गया। जिसके बाद फरियादी ने नीचे की मंजिल पर रह रहे अपने पिता को फोन कर घटना की जानकारी दी, जिसके बाद फरियादी के पिता ने आकर कमरे का दरवाजा खोला। फरियादी ने जब बाहर निकलकर घर की तलाशी ली तो पता चला कि अलमारी से तकरीबन 8 लाख का मुद्देमाल चोरी हुआ है। जिसके बाद फरियादी ने 100 नंबर पर कॉल कर घर में हुई चोरी की घटना की जानकारी पुलिस को दी, जिसके बाद गणेशपेठ पुलिस टीम घटनास्थल पर पहुंची और घटना की जानकारी प्राप्त कर आगे की कार्रवाई में जुट गई है। देखने वाली बात होगी कि शातिर आरोपी को पुलिस कब तक हिरासत में लेती है।
अ, सर मेरा नाम शेख सरफराज है। मेरा रहना भालदारपुरे में है, गंजीपेट रोड, भालदारपुरा, nagpur। मेरे घर के पास आमिर दरबार होटल है, सामने में जैकी कंप्यूटर करके शॉप है, रोड पर ही घर है मेरा। ये घटना मेरे यहाँ सुबह दो डेढ़ बजे से ढाई बजे ढाई बजे के बीच हुई है। सुबह सुबह जब हम लोग सो रहे थे, मेरे कमरे के पीछे ही मेरी अलमारी है, जहाँ पर अज्ञात चोर टेरिस पे से मेरे यहाँ नीचे उतरे और अलमारी में से कैश और सबसे ज़्यादा गहने लेके गए। ये चोरी लगभग 8 लाख रुपए की हुई है। और ये जब चोरी हुई, जैसे हमको एक आहट मिली कि घर में क्या किसी ने गेट खोला है या अलमारी का, तो वैसे हमारी नींद खुली और जैसे हम उठने की कोशिश किए तो हम मुझे पता चला कि मैं अपनी वाइफ अपने बच्चों के साथ कमरे में सो रहा था, तो वो कमरे का बाहर से दरवाज़ा उन्होंने चोरों ने, अज्ञात चोरों ने उसे बंद कर दिया था, जिस वजह से मैं तुरंत नहीं निकल सका। लेकिन मैंने मेरे फादर को फ़ोन करके नीचे से ऊपर बुलाया, जो कि फ़र्स्ट फ्लोर पर रहते हैं, मैं सेकंड फ्लोर पर रहता हूँ। फ़र्स्ट फ्लोर से वो आके उन्होंने दरवाज़ा खोले और हमने तुरंत देखने की कोशिश की। उसी बीच ढाई बजे के दरमियान ही मैंने दो बज के पैंतीस मिनट के आसपास ही मैंने 100 नंबर पे और 112 नंबर पे कॉल करके पुलिस को इन्फॉर्म किया। पुलिस की टीम ने तुरंत रिस्पॉन्ड करी। रात के टाइम पे तीन, साढ़े तीन, चार बजे के दरमियान ही रात में पुलिस स्क्वाड का भी काफ़ी सपोर्ट मिला।
डॉग स्क्वाड, फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट और रात में जो हमारा ये एरिया आता है गणेश पेठ पुलिस स्टेशन के अंतर्गत, तो रात के जो पीएसआई सर थे जितेंद्र राउत सर, उनका भी काफ़ी सपोर्ट मिला। और जो चोरी हुई है लगभग हमारे यहाँ गहने, सबसे ज़्यादा गहने जो थे सोने के आभूषण, बच्चों के थोड़े अंगूठी और जो भी मुझे जेवर मिले थे शादी में, वो सब गए हैं। अब क्या है, एक गरीब, एक मिडिल क्लास पर्सन जो नौकरी पेशा है, उसके घर से इतना चले जाना, यानी वो आदमी को एक बार में दस, लगभग लगभग आठ से दस साल वो आदमी पीछे आ जाता है। पुलिस पुलिस प्रशासन में जैसे जी अभी पीआई सर हैं यहाँ पर गणेश पेठ के, बी आर राउत सर, उनका भी सपोर्ट मिला। सीनियर गोगड़े सर जो थे उनका भी सपोर्ट मिला है। और जो चोरी हुई है वो टेरिस पे से आए हैं जो चोर थे हमारे यहाँ। अभी ये पता, ये हमेशा खुला नहीं रहता है, गलती से कल खुला रह गया है। ये हाँ, एक आदमी का तो काम नहीं हो सकता है, क्योंकि पूरा टीम वर्क करके ऐसा लग रहा है कि टीम वर्क करके काम किया गया है पूरा। दो तीन लोग होना चाहिए इसके अंदर। जी मैं बैंक में नौकरी करता हूँ, मैं सरकारी बैंक में काम करता हूँ, अभी फ़िलहाल मैनेजर पोस्ट पे हूँ। पुलिस प्रशासन का तो अभी तक हमें सपोर्ट मिला है, कल पूरे दिन पुलिस प्रशासन ने हमको सपोर्ट किया है, एफआईआर दर्ज की है। पुलिस प्रशासन और उनके वरिष्ठ अधिकारियों से बस विनती है, इस तरीके से जो घटनाएं होती है, जो आम जनता जिससे परेशान है, इसके ऊपर अंकुश लगाया जाए और जल्द से जल्द चोरों को पकड़ के, उनको पकड़ के हमारा जो माल गया है यहाँ से, वो हमारे रिकवर करने के लिए पूरी मदद करे। ये पुलिस प्रशासन ही नहीं, मैं जो हमारे देश में प्रधान है उनसे भी विनती करता हूँ कि इसके ऊपर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए और जल्द से जल्द इसका सॉल्यूशन हमें आ, मिलना चाहिए, इसकी मैं आशा करता हूँ।
आम्ही अ, अ, दिनांक नऊ तीन दोन हजार तेवीसच्या रात्रीला नाईट ऑफिसर म्हणून पोलीस स्टेशनला ड्युटीवर हजर होतो. दरम्यान आम्ही अ, बारा अकरा बारा वाजता नंतर पेट्रोलिंगला नेहमीप्रमाणे निघतो. पेट्रोलिंग करीत असताना आम्हाला अंदाजे अ, तीन वाजताच्या दरम्यान आमचे बीट मार्शल आहेत पी सी सुमेध यांनी फोन करून सांगितले की भा त्यांना एक सी एफ एस आला आहे डायल एकशे बारा पोलीस नियंत्रण कक्ष येथून. आणि त्यांनी सांगितलं की बुवा भालदारपुरा अ, हॉटेल अमीर दरबारच्या बाजूला एका घरामध्ये रात्रीच्या दरम्यान चोरी झालेली आहे. अशी माहिती मिळताच आम्ही तात्काळ त्या ठिकाणी पोलिसांची डी बी स्टाफ आणि आमच्यासोबत जे अवेलेबल स्टाफ होते आणि व्हेकल्स यांच्यासोबत आम्ही त्या ठिकाणी गेलो. त्या ठिकाणी गेल्यानंतर आम्ही विचारपूस केली तर आम्हाला माहीत पडलं की अ, तिथे राहणारे जे आहेत शेख सरफराज अ, वल्द शेख रफीक म्हणून आहेत, त्यांच्या राहत्या घरी अ, दुसऱ्या माळ्यावरती चोरी झालेली आहे. तर त्यांना सखोल विच विचारपूस केली असता त्यांनी सांगितलं की बाबा ते रात्रीच्या दरम्यान अ, त्यांच्या घरी झोपलेले होते. घराच्या बाजूचा हॉलचा दरवाजा जो आहे तो किचनमध्ये उघडतो आणि तो दरवाजा त्यांना चुकीने अ, उघडा राहून गेला आणि अ, ते रात्री झोपी गेलेले असताना रात्रीच्या दरम्यान अंदाजे दोन वाजताच्या पूर्वी दोन ते अडीच वाजताच्या पूर्वी कोणीतरी तिथे अज्ञात असा इसम आला आणि त्यांनी त्यांच्या बेडरूमच्या मागे जे अलमारी ठेवलेल्या होत्या गॅलरीमध्ये त्या ठिकाणी त्या अलमाऱ्या उघडून अलमारीमधील जो सोन्याचे दागिने आणि रोख रक्कम आहे ते घेऊन गेला. तर मग आम्ही त्या ठिकाणची घटनास्थळाची पाहणी केली असता असं लक्षात आलं की ते फिर्यादी जे आहेत ते त्यांच्या जे अलमारीचे जे लॉकरच्या चाव्या आहेत ते किचन रूममध्ये फ्रीजवर ठेवतात आणि नेहमी त्या त्याच ठिकाणी ठेवलेल्या असतात. तसंच त्या ठिकाणी येण्यासाठी वरून एंट्रन्स म्हणजे जो टेरेस आहे टेरेस करता एक वरती लोखंडी गेट आहे, पण चुकीनं त्या दिवशी ते गेट पण त्यांनी उघडं ठेवलेलं होतं. त्यामुळे जो कोणी अज्ञात इसम चोर जो आहे तो वरून एंट्रन्स केला त्याने आणि टेरेसवरून टेरेसवरून तो खाली आला. खाली आल्यानंतर त्याला हॉल उघडा दिसला आणि किचन पण उघडं होतं. तर त्यामध्ये त्याने एंट्री करून त्या किचनमधील जे फ्रीज होता त्या फ्रीजवरती जे चाब्या ठेवलेल्या होत्या अलमारीच्या त्या घेतल्या आणि त्याद्वारे त्याने अलमारी उघडली आणि लगेच त्यामधला जो मुद्देमाल आहे सोन्याचा सोन्याचे दागिने आणि रोख रक्कम ते घेऊन तो पसार झाला. मग आम्ही त्यानंतर तिथे त्या ठिकाणी डॉग स्क्वॉडला आम्ही प्रचारण केलं. तसंच आपले आयकारला आम्ही तिथे बोलवलं. तर आम्हाला त्या ठिकाणी काही तपासाच्या अनुषंगाने काही माह महत्त्वपूर्ण माहिती मिळालेली आहे. त्या अनुषंगाने आम्ही फिर्यादीची रिपोर्ट घेतलेली आहे आणि गुन्हा दाखल केला. गुन्ह्यामध्ये आम्ही भांदवी कलम तीनशे ऐंशी तसंच तीनशे बेचाळीसप्रमाणे गुन्हा दाखल केलेला आहे आणि गुन्ह्याचा तपास सुरू आहे. गुन्ह्यातील आरोपीचा शोधकामी पोलीस स्टेशनचे डी बी पथक हे मेहनत घेत आहेत आणि लवकरच आरोपीला अटक करून गुन्ह्याचं जे काय रिकव्हरी आहे ते घेण्यात येईल. गुन्ह्यामध्ये चोरी गेलेला जो मुद्देमाल आहे त्यामध्ये सोन्याचा जो मुद्देमाल आहे त्यामध्ये छोटे मोठे त्यांचे बरेचसे काही ऑर्नामेंट्स आहे त्याची एकूण किंमत आणि रोख रक्कम असं टोटल घेता सात लाख चाळीस हजार रुपयांचा मुद्देमाल हा चोरी गेलेला आहे.
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अक्सा अंसारी, BCN news nagpur.